बच्चों, आपके अपने परिवार में जो वयस्क सदस्य हैं, यानी जो आपके गार्जियन हैं या आपके चाचा चाची, माता पिता, वे सभी अपने आय के लिए कोई ना कोई काम जरूर करते होंगे। प्रत्येक व्यक्ति को नौकरी करना यानी कोई काम करना या आय प्राप्त करना क्यों जरूरी है? आय, धन, पैसा जीवन के लिए एक बहुत बड़ी जरूरत है। या दूसरे शब्दों में कहा जाए तो दिन प्रतिदिन हमें किसी न किसी चीज़ की आवश्यकता होती है। किसी न किसी चीज़ को खरीदने, उसको यूज़ करने की हमारी इच्छा होती है। किसी वस्तु को खरीदने, उसका प्रयोग करने के लिए हमको किसकी आवश्यकता होगी? धन की आवश्यकता होगी। धन कहाँ से आएगा? जब हम कोई कार्य करेंगे, यानी कि जब हम कोई आर्थिक कार्य करेंगे। आर्थिक कार्य यानी ऐसा कार्य जिसके बदले हमको धन की प्राप्ति होगी। तो आज हम अर्थशास्त्र के परिचय में अर्थशास्त्र का वास्तविक अर्थ, अर्थशास्त्र का किन-किन चीजों से संबंध है, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। अर्थशास्त्र दो शब्दों अर्थ और शास्त्र से मिलकर बना है। अर्थ यानी कि धन और शास्त्र यानी कि ज्ञान की एक शाखा। और अधिक विस्तृत रूप से इसे समझें तो हम देखेंगे कि अर्थशास्त्र की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के ओइकोस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है परिवार, और नोमस जिसका अर्थ होता है प्रबंध। इन दोनों से मिलके ECONOMICS यानी कि अर्थशास्त्र की उत्पत्ति हुई है। जब हमने इसको दो भागों में बांट कर देखा तो हमें दो शब्द दिखाई दिए। कौन-कौन से दो शब्द? परिवार और प्रबंध। कुल मिलाकर यहाँ यह कहा जा रहा है कि परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, इच्छाओं की संतुष्टि के लिए मनुष्य को प्रबंध यानी कि किसका प्रबंध? धन का प्रबंध करना आवश्यक होता है। और धन का प्रबंध करने के लिए वो जो भी कार्य करता है वो सारा कार्य अर्थशास्त्र के विषय अंतर्गत आता है। यहाँ पर क्योंकि हम अर्थशास्त्र का परिचय देख रहे हैं, इसलिए हम अर्थशास्त्र की अवधारणा को बहुत सूक्ष्म यानी कि प्रारंभिक अवस्था से लेकर आज अर्थशास्त्र की जो स्थिति है वहां तक हम इसका एक विस्तृत अध्ययन करने जा रहे हैं। तो अर्थशास्त्र की अवधारणा को समझने के लिए हमने इसको दो भागों में बांट दिया है।
एक है प्राच्य अवधारणा, प्राच्य भारतीय अवधारणा आज से बहुत साल पहले, और दूसरी है पाश्चात्य। तो पहले हम स्टार्ट करेंगे प्राच्य भारतीय अवधारणा और देखेंगे कि प्राच्य भारतीय अवधारणा के जनक यानी कि किन किन लोगों ने प्राच्य भारतीय अर्थव्यवस्था या अर्थशास्त्र के प्रति अपने क्या-क्या विचार प्रस्तुत किए हैं। प्राच्य भारतीय विचारकों की अगर हम बात करें तो इसमें कौटिल्य का नाम सर्वप्रथम आता है। कौटिल्य, जिन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है और इतिहास में आगे चलकर ये चाणक्य के नाम से भी प्रसिद्ध हुए। चंद्रगुप्त के शासनकाल में ये उनके प्रधानमंत्री या प्रधान सलाहकार भी रहे हैं। इन्होंने एक प्रसिद्ध पुस्तक अर्थशास्त्र की रचना की, जो कि उस समय के तात्कालीन शासन व्यवस्था या प्रबंध व्यवस्था पर आधारित थी। इस पुस्तक में इन्होंने राज्य शासन, भूमि सुधार, उद्योग प्रबंध, व्यापार, सेना, विदेश नीति और करारोपण जैसे बहुत से महत्वपूर्ण तत्वों को शामिल किया। आइए देखते हैं कौटिल्य द्वारा दी गई अर्थशास्त्र की परिभाषा। कौटिल्य के अनुसार मनुष्य की आजीविका को अर्थ के नाम से पुकारते हैं। मनुष्य द्वारा उपयोग में लाई जा रही भूमि को भी अर्थ नाम से ही संबोधित करते हैं। ऐसी भूमि को ग्रहण करने और उसकी सुरक्षा करने वाले साधन का विवेचन करने वाले शास्त्र को अर्थशास्त्र कहते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि कौटिल्य ने भूमि को अर्थ से जोड़कर देखा है, क्योंकि तत्कालीन समाज में उस समय जो भूमि थी वही लोगों की आय का मुख्य साधन थी। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो उस समय लोगों की आय का मुख्य साधन कृषि करना था। सबसे ज़्यादा विशेष महत्व कृषि को ही दिया जाता था, इसलिए उन्होंने भूमि के प्रयोग पर इतना अधिक बल दिया है और भूमि को इतना ज़्यादा महत्व दिया है। उस समय कौटिल्य ने माना कि व्यवसाय का मूल आधार ही भूमि है। भूमि को प्राप्त करना, उसकी सुरक्षा करना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो राज्य प्रबंध व्यवस्था के अंतर्गत जरूर आनी चाहिए उन्हें, क्योंकि एक कारण सबसे प्रमुख मैंने ये भी बताया कि उस समय जो व्यवसाय का मुख्य आधार था वो कृषि करना था। तो यही कारण है कि कौटिल्य ने अपनी परिभाषा में भूमि को अर्थ से जोड़कर देखा है। कौटिल्य की अवधारणा को बहुत अच्छे से समझने के लिए हम उन्हें कई बिंदुओं में वर्गीकृत कर सकते हैं। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र के विषय में जो अभिमत दिए हैं उसमें उन्होंने पहला नाम दिया है वरत।
वरत यानी कि राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था। कुल मिलाकर वो ये बताना चाह रहे हैं कि राष्ट्र के लिए अर्थ की व्यवस्था कैसे की जाए, राष्ट्र के लिए धन कहाँ से आए। जाहिर सी बात है कि किसी राष्ट्र को सुचारू रूप से चलाने के लिए धन की आवश्यकता पड़ती है, चाहे वो जन कल्याण की बात करें, समाज कल्याण की बात करें, समाज सुधार की बात करें, हर स्थिति में धन की आवश्यकता होती है। इसलिए इन्होंने राष्ट्र के लिए धन की व्यवस्था के लिए विभिन्न प्रकार के कार्यों को इंगित किया है। जैसे कि हम धन प्राप्ति के लिए सबसे मुख्य कार्य उन्होंने बताया है कि कृषि करें, पशुपालन का व्यवसाय करें या इसी प्रकार के कुछ अन्य व्यापार किए जाएं जिनके माध्यम से धन की व्यवस्था हो सके। अब कृषि के लिए भी इन्होंने बहुत सारे अपने अवधारणाएं व्यक्त की हैं कि जो श्रेष्ठ भूमि है, जो राजा है वहाँ का, वो श्रेष्ठ भूमि किसानों को कृषि करने के लिए दे, उसके बाद की जो भूमि है वो उनको रहने के लिए दे। इस प्रकार इन्होंने कृषि के कार्य का भी विश्लेषण बहुत अच्छे तरीके से, वर्गीकृत तरीके से किया है। पशुपालन के लिए इन्होंने बताया है कि पशुओं का पालन किया जाए, जो पशु दुग्ध देने वाले हैं, दूध देने वाले जो पशु हैं उनका पालन किया जाए, जिससे लोगों को दूध भी मिल सके और उससे उनकी अपनी कुछ आय भी हो सके। तो इस तरह के जो छोटे-मोटे व्यवसाय जिसमें बहुत ज़्यादा जिनको प्रारंभ करने के लिए धन की ज़रूरत ना पड़े, ऐसे व्यवसाय लोगों को करने चाहिए। वैसे ही उनकी दूसरी अवधारणा ये कहती है कि करारोपण किया जाए। देखिए, हम कर की बात आज करते हैं, कॉमर्स में हम आगे आने वाले विषयों में लगातार कर के बारे में पढ़ेंगे। प्रत्यक्ष कर या अप्रत्यक्ष कर, इस तरह की जो अवधारणाएं हैं ये कोई आज की नवीन अवधारणा नहीं है। देखा जाए तो ये काफ़ी प्राचीन अवधारणाएं हैं। सोचिए, कौटिल्य के समय में भी उन्होंने अपनी अवधारणा में करारोपण को शामिल किया है। क्या है उनकी सोच करारोपण के संबंध में, ये हम देखते हैं। कौटिल्य का मानना है कि कृषि उत्पादन से जो भी लाभ प्राप्त होता है, जो भी आय होती है, कम से कम उसका एक छठवां हिस्सा कर के रूप में दिया जाना चाहिए, ताकि उस कर की राशि से जो सरकार है वहाँ के जनता के लिए, वहाँ के समाज के लिए, विकास के लिए कुछ कार्य कर सके। बिल्कुल इसी तरह उन्होंने राज्य के आय और व्यय की सीमा को भी निश्चित करने की बात कही है। देखिए, किसी भी राज्य के, किसी भी राष्ट्र के आय का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत जो होता है वो कर होता है। आज भी महत्वपूर्ण स्रोत कर है और आज से जो प्राचीन अवधारणा हम कौटिल्य के समय की बात कर रहे हैं तो वहाँ भी उन्होंने यही माना था कि राष्ट्र के लिए आय का एक महत्वपूर्ण स्रोत कर है। तो कर के माध्यम से राज्य को जो आय मिल रही है और वो जो आय हो रही है उसको किन किन मदों पर व्यय किया जाए, ये पूर्व निश्चित होना चाहिए।
दूसरी एक उन्होंने बहुत अच्छी बात ये भी कही थी कि प्रत्येक राष्ट्र को अपनी आय के अनुरूप ही व्यय करना चाहिए। सीधे सीधे शब्दों में जितनी उनकी आय है, जितना चादर है, उतना ही पैर पसारना चाहिए। कहीं से ऋण लेकर या कहीं से उधार लेकर राज्य को किसी प्रकार का विकास देना, ये सब उन्होंने ऐसा सही नहीं माना है। उनका ये मानना था कि आय के अनुरूप ही व्यय किया जाए। उसके बाद उन्होंने श्रम कल्याण की भी बात अपनी अवधारणाओं में लाई है। श्रम कल्याण के लिए उन्होंने कहा है कि बंधुआ मजदूर वाला जो प्रथा है, बंधुआ मजदूरी वाली जो चीज़ है, वो घृणित कार्य है, उसका त्याग करना चाहिए। किसी भी व्यक्ति से कोई भी कार्य तभी करवाया जाना चाहिए जब वो उस कार्य को करने के इच्छुक हो। और दूसरी बात उन्होंने यह भी कही है कि वह व्यक्ति उस कार्य को कर सकने में सक्षम हो। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि किसी भी व्यक्ति को उसकी योग्यता के अनुरूप कार्य दिया जाना चाहिए। आज हम मैनेजमेंट में, प्रबंध में जिन बातों का अध्ययन करते हैं, आज से कई सौ साल पहले ये सारी चीज़ कौटिल्य कह चुके हैं कि व्यक्ति को उसकी योग्यता, उसकी शारीरिक क्षमता, उसके कौशल के अनुरूप ही कार्य दिया जाना चाहिए। ऐसा इन्होंने इसलिए कहा है क्योंकि अगर किसी व्यक्ति को उसके इंटरेस्ट का कार्य नहीं मिलेगा, उसके योग्यता का कार्य अगर नहीं मिलेगा तो वो उस कार्य को भली भांति नहीं कर पाएगा। साथ ही इनका ये भी मानना है कि कार्य के जो घंटे हैं वो पूर्व निश्चित होने चाहिए, यानी कि किसी व्यक्ति के शरीर के कार्य करने की जो क्षमता है उसके क्षमता के अनुरूप ही उससे कार्य कराया जाना चाहिए। ऐसे ही इन्होंने व्यवसाय का वर्गीकरण भी किया है। व्यवसाय के वर्गीकरण में इन्होंने अपनी अवधारणा में व्यवसाय को तीन भागों में बांट दिया है। जैसा कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि अगर जनता चाहे तो अपनी आजीविका के लिए, अपनी आय के लिए तीन प्रकार के कार्य कर सकती है। कौन-कौन से तीन प्रकार के कार्य? कृषि, पशुपालन और वाणिज्य के अंतर्गत वो छोटे-मोटे कार्य जैसे लकड़ी के सामान बनाना या मिट्टी के सामान बनाना, क्योंकि हम उस समय की बात कर रहे हैं तो लकड़ी, मिट्टी इस तरह के सामान बनाने, खिलौने बनाने, छोटे-मोटे फर्नीचर बनाने, इस तरह के का काम जो है वो जनता अपनी आय के लिए कर सकती है। इसी तरह इन्होंने दास प्रथा के बारे में भी लिखा है। दास प्रथा को कौटिल्य बहुत ही घृणित कार्य मानते हैं, क्योंकि हम पहले भी देख चुके हैं कि कौटिल्य ने श्रम कल्याण की बात पर बहुत जोर डा-, डाला है।
श्रम कल्याण की बात पर ज़ोर डालते हुए उन्होंने यह कहा था कि श्रमिकों से जो कार्य कराया जाए, उसके बदले में उनको उचित मूल्य, उचित पारिश्रमिक उनको दिया जाए। अब ऐसी स्थिति में दास प्रथा का विरोध करना बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है कि वो ये मानते हैं कि किसी व्यक्ति को बंधुआ मजदूर बना के रखना या दास बना के रखना एक घृणित कार्य है और ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। बिल्कुल वैसे ही उनकी एक बहुत अच्छी अवधारणा ये भी है कि व्यापार और औद्योगिक नीतियाँ जो है वो पूर्व निश्चित और सुदृढ़ होनी चाहिए, मज़बूत होनी चाहिए। अगर सरकार सोचती है कि जनता के भविष्य के लिए, जनता के रोज़गार के लिए, प्रति व्यक्ति आय के लिए कुछ करे, तो उनको स्वयं कुछ ऐसे व्यापार की उत्पत्ति करनी चाहिए, कुछ ऐसे व्यापार करवाने चाहिए जिससे वहाँ की जो जनता है उन लोगों को रोज़गार मिल सके, ताकि वो किसी गलत काम की तरफ़ न जाए, वो अपनी आजीविका का, अपनी आजीविका वो उस व्यापार से प्राप्त कर सके। वैसे ही खदान का प्रबंध, उन्होंने एक अवधारणा में उनका एक बिंदु आता है खदानों का प्रबंध। अब क्योंकि हम बहुत समय के पहले की बात कर रहे हैं, उस समय खदानें हुआ करती थी, सोना चांदी और प्रचुर मात्रा में खदानों से निकलता था इस तरह का, तो ये माना जाता था कि ये जो खदानें हैं इस पर किसी एक व्यक्ति विशेष का अधिकार नहीं है, इन खदानों पर उस क्षेत्र की, उस जनता की, पूरी जनता का अधिकार है। तो उन्होंने ये माना है कि जो खदानें हैं उनकी इस प्रकार से व्यवस्था की जाए कि जो सरकार है उससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सके और वो सारा लाभ जो है वो वहाँ क्षेत्र के जो रहने वाले लोग हैं, राष्ट्र के जो लोग हैं, सबको समान रूप से उसका लाभ प्राप्त हो सके। वैसे ही उन्होंने सामाजिक सुरक्षा की बात की है। उन्होंने इस बात पर विशेष बल दिया है कि समाज में जो लोग रह रहे हैं कहीं ना कहीं उस राष्ट्र के राजा का, अगर हम आज की बात करें तो देश के प्रधानमंत्री का या जो उनके क्षेत्र के मंत्री है, सभी का ये उत्तरदायित्व है कि वे अपने समाज के लोगों को सुरक्षा दे सकें, उनको एक प्रभावपूर्ण जीवन यापन करने का, एक अच्छा जीवन यापन करने का उनको माहौल निर्मित कर सके, ऐसी सुचारू व्यवस्था की जाए, ऐसा कौटिल्य का मानना था। कौटिल्य की तरह ही एक प्राच्य विचारक रहे professor J K Mehta. Professor J K Mehta ने अर्थशास्त्र के संबंध में अपने जो विचार प्रस्तुत किए हैं वे कहीं ना कहीं कौटिल्य की विचारधारा से मेल खाते हैं। जिस तरह कौटिल्य ने अर्थशास्त्र को बहुत ज़्यादा धन से न जोड़कर बल्कि सामाजिक सांस्कृतिक विरासत से भी उन्होंने जोड़ा है, ठीक इसी तरह प्रोफेसर जे के मेहता की परिभाषा अगर हम देखेंगे तो ये प्रतीत होता है कि उन्होंने भी अर्थशास्त्र को लगभग भारतीय संस्कृति से जोड़ते हुए ही अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। आइए देखते हैं अर्थशास्त्र के संबंध में उनकी क्या परिभाषा है।
प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो आवश्यकता शून्यता के लक्ष्य को प्राप्त करने के साधनों के रूप में मानवीय व्यवहार का अध्ययन करता है। इस परिभाषा से दो चीज तो स्पष्ट हो जाती है। एक तो यह कि आवश्यकता शून्यता की बात उन्होंने कही है, मतलब आवश्यकताओं को बहुत ज़्यादा न बढ़ाया जाए, जिसके बारे में हम आगे चल के और विस्तार से अध्ययन करेंगे। और दूसरी बात इन्होंने कही है कि मानवीय व्यवहार, तो दोनों चीज़ों को अगर हम जोड़कर देखते हैं तो एक बात ये भी स्पष्ट हो जाती है कि इन्होंने अर्थशास्त्र के संबंध में भौतिक दृष्टिकोण को ना अपनाकर एक नैतिक या सामाजिक दृष्टिकोण की बात अपनाई है। अगर हम जेके मेहता की परिभाषाओं का अच्छे से विश्लेषण करें तो हम इसको दो भागों में बांटकर देखेंगे। इन्होंने एक मनुष्य की मानसिक अवस्थाओं को दो भागों में बांटा है। एक बार उन्होंने कहा है कि असंतुलन की अवस्था यानी कि असाम्य की अवस्था ना हो। देखिए, अभी हम आगे आने वाले अध्यायों में इस बात को विस्तार से पढ़ेंगे कि आवश्यकता जो होती है, आवश्यकता की पूर्ति के लिए मनुष्य आर्थिक कार्य करता है। और एक और विशेषता आवश्यकता की ये भी है कि ये निरंतर उत्पन्न होते रहती है, यानी कि आवश्यकताएँ जो होती है वो असीमित होती हैं। जैसे ही हम एक आवश्यकता की पूर्ति कर लेते हैं, तुरंत कोई नई आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है। जैसे हमको एक घर की ज़रूरत है, जैसे ही हम एक घर खरीद लेते हैं तुरंत हमको लगता है कि इसमें फर्नीचर होने चाहिए, फिर हमको लगता है कि इसमें बहुत अच्छा पेंट होना चाहिए या हमारे पास एक कार भी होनी चाहिए। तो मनुष्य एक ऐसा ही प्राणी है जो संतुष्ट नहीं हो पाता है। जैसे ही उसकी एक आवश्यकता पूरी होती है दूसरी उत्पन्न हो जाती है, दूसरी पूरी होती है तो तीसरी उत्पन्न हो जाती है। तो इन्हीं आवश्यकता को पूरा करने के लिए मनुष्य आर्थिक कार्य करता है और कहीं ना कहीं वो मानसिक असंतुलन की अवस्था में आ जाता है, ऐसा मानना है प्रोफेसर जे के मेहता का। तो उन्होंने अपनी परिभाषा में ये कहा है कि भौतिकतावाद के पीछे ना पड़े। किसी को देख कर के उसके पास बहुत अच्छा बंगला है तो मेरे पास भी होनी चाहिए, उसके पास लग्जरी कार है तो मेरे पास भी होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा है कि भौतिकतावाद के चक्कर में ना पड़े, अपने मानसिक संतुलन को स्थायी रखें, साम्य रखें, असाम्य वाली भावना अपने अंदर ना लाएं, यानी कि उन्होंने कहा है कि असंतुलन की भावना ना लाएं।
तो इन्होंने इस बात पे भी जोर दिया है कि मानसिक अवस्था के जो दो पहलू हैं उसमें हम असाम्य को छोड़कर साम्य की अवस्था को चुनें, और ऐसा तभी हो सकता है जब मनुष्य की आवश्यकताएं सीमित हो, वो उसके पास जो है उतने से वो संतुष्ट हो जाए। ठीक है, क्योंकि हमने इनकी परिभाषा में देखा था कि वो आवश्यकता शून्यता की बात करते हैं। दूसरा जो इनका पहलू है आ, मानसिक अवस्था का, वो है संतुलन यानी कि साम्य की अवस्था। जैसे अभी हमने देखा कि जब मनुष्य की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है, बहुत सारे सामान उसको चाहिए होते हैं, तो वो आ, कितनी भी आय अर्जित कर ले उसकी आवश्यकताएं संतुष्ट हो नहीं पाती हैं और वो असंतुलित सा जीवन व्यतीत करता है। तो इनका मानना है कि आवश्यकता शून्यता की अवधारणा को हम प्राप्त करें। आवश्यकता शून्यता यानी कि बहुत अपनी आवश्यकताओं को ना बढ़ाएं, जितना हमारे पास है हम उतने में खुश रहें, तो इससे हमारा मानसिक संतुलन, हमारे संतुलन की अवस्था को हम प्राप्त कर लेंगे। इसी संतुलन की अवस्था को उन्होंने साम्य की अवस्था कहा है, क्योंकि उनका मानना क्या है, हमने इनके डेफिनेशन में देखा कि मानवीय व्यवहार पर जोर देते हैं। ऐसा शायद इसलिए कहा गया होगा कि जब हम अपनी आवश्यकता को बहुत विस्तृत रूप दे देते हैं तो कहीं ना कहीं जब हम काम करते हैं धनार्जन के लिए तो कहीं ना कहीं हम अव्यवस्थित से हो जाते हैं, हमारे जीवन का संतुलन भी बिगड़ जाता है और हम बहुत सारे अनैतिक कार्य करने के लिए भी कई बार मजबूर हो जाते हैं। तो क्यों ऐसा किया जाए, क्यों ना हम अपनी आवश्यकता को ही सीमित कर लें और साम्य की अवस्था जो कि इन्होंने कही है संतुलन की यानी कि साम्य की अवस्था में ही रहें, ऐसा प्रोफेसर जे के मेहता का मानना है। हालांकि इनकी परिभाषाओं के जो मूल बिंदु है, आगे चलकर कई आलोचकों ने उनकी आलोचनाएं भी की, लेकिन फिलहाल हम इनके विचारों तक अभी सीमित रहेंगे। और आइए देखते हैं कि प्रोफेसर मेहता ने जो परिभाषाएं दी हैं इनमें कौन-कौन से मूल बिंदु निकलकर सामने आते हैं, यानी कि इनकी परिभाषाओं की क्या-क्या विशेषताएं हैं।